हलो फ्रेंद्स आप देखरे फिल्मे बीट और मैं हूँ आपके साथ आचल दोस्तों काफी समय से चली आ रही शादी की अफवाओं पर अप पूरी तरह से फूल स्टॉप लग गया है जिहां दोस्तों आलिया भट रणबीर कपूर की शादी अब कंफर्म हो चुकी है जल्द ही शादी के बंधन में बंधने वाले हैं सुभा ही नीतु कपूर और उनकी बेटी रदिमा कपूर को मेंदी सर्मनी के लिए सुभा घर से निकलते हुए देखा गया था 14 से 17 एपरिल के बीच शादी में बंधने जा रहे हैं रनबीर कपूर और आलिया भट जिन से की बात हो और जूते चुराई की रसम की बात ना की जाए तो फिर तो गलत बात हो जाएगी दोस्तो हर शादी में जूते चुराई की रसम एक बहुत ही खास रसम मानी जाती है और इस रसम को लेकर इस शादी में भी काफी हलचल मची हुई है दोस्तो बताया जा रहा है कि रन्बीर कपूर की जेब आलिया की बहन और सहेलियों को जूते चुराई में देने वाली गिफ्ट से हल की होने वाली है दोस्तों रन्बीर कपूर ने एक बजट तो तयार किया है अपनी सालियों को गिफ्ट देने का लेकिन देखना ये होगा कि क्या उनकी सालियां मान जाती हैं या नहीं दोस्तों मीडिया रिपोर्स की माने तो रनबीर कपूर आलिया की गर्ल गैंग को एक लाग रुपे देने वाले हैं जी हाँ दोस्तो रन्बीर कपूर जूते चुराई की रसम में आलिया की गर्ल गैम को एक लाख रुपे देंगे और यही बज़ट रन्बीर की ओर से तैर किया गया है लेकिन उमीद है जिब शादी का बज़ट इतना अच्छा है तो लड़कियों की डिमान तो जादा होनी चाहिए भई याकिर आलिया और रन्बीर की शादी है दोस्तो रन्बीर और आलिया के फैंस उन दोनों की शादी देखने के लिए काफी लंबे अर्से से इंतिजार कर रहे थे और अब जल्द ही वह दिन आने वाला है जब रन्बीर कपूर और आलिया भट हमेशा के लिए एक डूजे के हो जाएंगे दोस्तो खबरों की माने तो आलिया भट अपनी फिल्म राजी के एक गाने पर परफॉर्मेंस भी देने वाली है जी हाँ दोस्तो आलिया भट की फिल्म राजी उनके दिल के काफी करीब है और रिपोर्स की माने तो आलिया अपने संगीत पर इस फिल्म के एक गाने पर परफार्मिस दे सकती है दोस्तो ये गाना काफी एमोशनल है तो जाहिर सी बात है कि आलिया के माता पिता थोड़े से एमोशनल तो हो ही जाएंगे दोस्तो आपको बता दे कि ये फिल्म 2018 में आई थी और इसका गाना काफी पॉपिलर हुआ था आपको बता दे दोस्तो ये शादी रनबीर के दादा राजखपूर के घर में होगी लेकिन शादी के जशन के लिए रनबीर और आलिया के घर को भी पूरा धुलन की तरह सजा दिया गया है आरके स्टूडियो हो या फिर कृष्णा राजख का बंगला सभी जगा शादी की तैयारियां जोरों पर है और सभी घरों को शादी की तैयारियों के चलते काफी सुन्दर तरीके से सजाया गया है